आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे भोजपुरी फिल्म और संगीत जगत के top 10 music director के बारे में, जिसकी म्यूजिक भोजपुरी सुपरस्टारों और भोजपुरिया दर्शकों के दिलों पर राज करती है। आपको बता दें, इन सारे म्यूजिशियन ने बहुत अच्छा अच्छा गाना दिया है, जिनमें कुछ गानों को सुनकर दिल को सुकून मिलता है तो कुछ गानों पर हम थिरकने लगते हैं। इन सभी music director की कई गाना 200 मिलियन व्यूज वाले क्लब में शामिल है, तो ये लिस्ट आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। उससे पहले आप वीडियो को लाइक तथा शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नंबर 10, arya sharma. arya sharma हाल के सबसे प्रसिद्ध और सबसे व्यस्त music director हैं। arya sharma गीतों में ज़्यादा रुचि रखते हैं और जल्द ही फिल्मों में भी म्यूजिक दे सकते हैं। आजकल के 90% ब्लॉकबस्टर भोजपुरी गाना में इन्हीं का म्यूजिक रहता है। 400 मिलियन से ज़्यादा व्यूज कुंवारे में गंगा नहिले बानी, 300 मिलियन से ज़्यादा व्यूज नदी बीच नैया डोले और 250 मिलियन से ज़्यादा व्यूज का भाव बा लीची का हो। इन सब गानों में arya sharma का ही म्यूजिक है। इनके पास डेली इतने ज़्यादा प्रोजेक्ट आते हैं कि इन्होंने अपने पास 4 लड़कों को हेल्प करने के लिए रखा है। हालांकि इनका अधिकांश म्यूजिक लाउड और ज़्यादा ऑटो ट्यून वाला होता है। नंबर 9, priyanshu singh. priyanshu singh जो बेहद कम उम्र में ही काफ़ी चर्चित हैं और इन्होंने कई गानों में लाजवाब म्यूजिक दिया है। इनकी म्यूजिक दिल्ली वाली दिल लेकर भागल बिया गाना से प्रसिद्ध हुआ था। वहीं 275 मिलियन से ज़्यादा व्यूज पुदीना ए हसीना गाना पर और 200 मिलियन से ज़्यादा व्यूज लइका तोहरे के पापा कहता में priyanshu singh का ही म्यूजिक था। हालांकि कुछ लोगों का ये भी कहना है कि प्रियांशु शुरू में अच्छे म्यूजिक देते थे, पर अब गानों पर उतना मेहनत नहीं करते हैं, बस ढिचुक ढिचुक भर देते हैं। नंबर 8, chhotu rawat और vinay vinayak. chhotu rawat और vinay vinayak अपनी लाजवाब म्यूजिक के लिए प्रसिद्ध हैं। खासकर vinay vinayak, इनका गाना लॉलीपॉप लागेलू, बिहार वाला डांस और तेरे मेरे दरमिया का म्यूजिक आप सुन सकते हैं। हालांकि chhotu rawat और vinay vinayak का कोई भी गाना 200 मिलियन व्यूज क्लब में अभी तक शामिल नहीं हुआ है। हालांकि लॉलीपॉप लागेलू गाना पर एक सौ तिरानवे मिलियन व्यूज है, जिसमें vinay vinayak का ही म्यूजिक है। अगर लॉलीपॉप लागेलू गाना की एकरॉस व्यूज की बात करेंगे तो उस गाना पर 300 मिलियन से ज़्यादा व्यूज है। नंबर 7, श्याम आज़ाद। shyam dehati और azad singh एक अच्छे राइटर के साथ साथ बेहतरीन music director भी हैं। हालांकि shyam dehati अब नहीं है। ये दोनों एक ही गाने को मिलकर लिखते थे, मिला जुला कर म्यूजिक भी दिया करते थे। azad singh ने कई 200 मिलियन, 300 मिलियन और 400 मिलियन वाला गाना भी लिखा है।
आपको बता दें कि छलकता हमरो जवनिया गाना को azad singh ने ही लिखा है। नंबर छः, adr anand. Adr anand भी bhojpuri संगीत में एक महत्वपूर्ण नाम है, जिन्होंने 400 मिलियन से ज़्यादा व्यूज वाला गाना राजा जाइना बहरिया, 200 मिलियन से ज़्यादा व्यूज वाला गाना सैया धारावेला थ्रेसर और कई गानों में म्यूजिक दिया है। नंबर पाँच, om jha. Om jha की म्यूजिक हाई लेवल होती है और om jha ज़्यादातर म्यूजिक फिल्म के ही गानों में देते हैं। नंबर चार, घुंगरू जी। घुंगरू जी एक बेहतरीन music director हैं, जिनका गाना कौन भतर कटनी 300 मिलियन से भी ज़्यादा बार देखा गया है। नंबर तीन, madhukar anand. madhukar anand bhojpuri cinema के इतिहास में सबसे प्रसिद्ध music director हैं। हाल ही में अब वो, वो एल्बम में भी म्यूजिक देने लगे हैं। आपको बता दें कि bhojpuri के बड़े-बड़े गाने जैसे छलकता हमरो जवनिया, खैबू मेहरी के हाथे, इन दोनों गाने पर 400 मिलियन से ज़्यादा व्यूज है और उनमें म्यूजिक madhukar anand ने ही दिया है। madhukar anand की गाना में नेचुरल वॉइस आती है जो सबको पसंद आता है। नंबर दो, Chhote baba basahi. Chhote baba bhojpuri film से लेकर एल्बम तक छाए रहते हैं। हालांकि Chhote baba ज़्यादातर एल्बम तो pawan singh के साथ ही करते हैं, पर फिल्म हर किसी के साथ करते हैं। एक से एक हालिया आइकॉनिक bhojpuri गाना में इनका ही म्यूजिक होता है। ये एकमात्र म्यूजिशियन है जिनका दो गाना राते दिया भुता के और पांडे जी का बेटा हूँ 500 मिलियन से ज़्यादा बार देखा गया है। साथ ही सरिया जब हम पहनी 290 मिलियन से ज़्यादा व्यूज तथा आम के अचार पर 230 मिलियन से ज़्यादा व्यूज है। नंबर एक, ashish verma. Bhojpuri संगीतकार की सूची में सबसे अच्छा और हम सबका फेवरेट संगीतकार का नाम ashish verma है, जिनमें हेलो कौन 840 मिलियन व्यूज, इधर आने का नहीं 338 मिलियन व्यूज, लवंडिया लंदन से लाएंगे 312 मिलियन से ज़्यादा व्यूज, पियवा से पहले हमार रहलू दो सौ छियासठ मिलियन व्यूज, सुताला तनी कोरा में 255 मिलियन से ज़्यादा व्यूज है। साथ ही दो गाना कॉल करे क्या और मीठा मीठा बथे कमरिया पर 190 मिलियन से ज़्यादा व्यूज है। इनके अलावा भी shankar singh, shyam sundar, rajnish mishra समेत कई संगीतकार भी काम और क्वालिटी के लिए जाने जाते हैं। हमारा ये इन्फॉर्मेशन कैसा लगा कमेंट करके बताएं। साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर तथा सब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।